हे व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब? सात दिनों के अंदर जो है आपका kidney का पथरी हो या गॉल ब्लैडर का पथरी हो, ये दोनों पथरी जो है आपका यूरिन के माध्यम से डिस्चार्ज हो जाने वाला है दोस्तों। कैसे होगा? बिना surgery के, बिना ऑपरेशंस के। गुर्दे की पथरी के बारे में जो है किसी ने मेरे को कमेंट सेक्शन में बहुत सारे व्यूवर्स हैं ऐसे हमारे हैं जो दर्शक हैं, उन्होंने मेरे से पूछा है कि सर गुर्दे की पथरी जो होती है, है वो जो है यानी कि kidney की पथरी कोई या फिर गॉल ब्लैडर की पथरी, कोई ऐसा उपाय बताओ जो कि बिना surgery के, बिना ऑपरेशंस के जो है वो बिल्कुल जो है रिमूव हो जाए। सात दिनों के अंदर जो है आपका kidney का पथरी हो या गॉल ब्लैडर का पथरी हो, ये दोनों पथरी जो है आपका यूरिन के माध्यम से डिस्चार्ज हो जाने वाला है दोस्तों। कैसे होगा? बिना surgery के, बिना ऑपरेशंस के। देखो भाई ऐसा है कि गुर्दे की पथरी को ही जो है मूत खड़ा बोलते हैं। क्या बोलते हैं? मूत खड़ा बोलते हैं। ठीक है दोस्तों, पानी की मात्रा कम होने के कारण मूत खड़ा हो जाता है, यानी कि पानी की मात्रा आपके शरीर में कम होने पर जो है ये आपका गुर्दे की पथरी जो है बनने का कारण होता है। शरीर में कैल्शियम जब हजम नहीं होता है, शरीर हमारा बॉडी जब कैल्शियम को हजम नहीं कर पाता है तो वह छोटे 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 टुकड़े में इकट्ठा हो जाता है। ठीक है, वही जो है गुर्दे की पथरी का कारण बनता है, यानी कि वही मूत खड़ा हो जाता है। ठीक है, मिर्ची ज्यादा खाने से भी मूत खड़ा होता है। जिन लोगों के यूरिन में, जिन लोगों के मूत्र में कैल्शियम छोटे छोटे क्षारीय तत्व होते हैं, जो किन्हीं कारणों से मूत्राशय तथा मूत्र नली जो ब्लैडर है, ठीक है, उसमें से नहीं, यानी कि अधिक मात्रा में जो है बनता है, तो उनको पथरी जो है जल्दी होती है। मेरी बात को समझो, यह भिन्न भिन्न प्रकार के होते हैं और यानी कि चारों तरफ से जो है एकत्र होकर के जो है ये आपका इकट्ठा हो जाता है, जो कि पथरी का रूप ले लेता है दोस्तों। ठीक है, स्टोन की स्थिति में यानी कि पथरी की स्थिति में kidney के पास बहुत अधिक दर्द होता है। बात सही है, आपको भी दर्द होता होगा अगर kidney की में स्टोन है या गॉल ब्लैडर में स्टोन है तो मेरी बात को सुनो, ठीक है। तो उस कंडीशन में क्या होता है दोस्तों, पथरी होने के बाद जब व्यक्ति यूरिन को डिस्चार्ज करता है तब उसे दर्द का अनुभव होता है। ठीक है, ऐसे में मूत्र धीरे धीरे और रुक रुक कर क्या होता है, बाहर मतलब आता है। ठीक है, जब पथरी होती है। ठीक है, तो दोस्तों एक बात जान लो, इस बीमारी को मैं बताऊंगा कि कैसे कुछ घरेलू उपचार से जो है किस तरह से जो है आप अपने गुर्दे की पथरी को या गॉल ब्लैडर की पथरी को केवल सात दिनों में जो है रिमूव कर सकते हो, हटा सकते हो। तो सुन लो कान खोलकर दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं चाहूंगा जो दर्शक जो व्यूअर्स हमारे चैनल पर नए हैं, सो प्लीज गाइस हमारे चैनल Gh Care को सब्सक्राइब कर और बेल आइकन का बटन उसे दबा देना यार।
दोस्तों चुकंदर जो होता है, चुकंदर, ठीक है, अब देख लो भाई, चुकंदर को बारीक, ठीक है, चुकंदर को बारीक यानी कि छोटे छोटे टुकड़ों में काट कर पानी में उबाल लो, ठीक है, और वह पानी हल्का गुनगुने होने के बाद पियो तथा भोजन के साथ आप खीरा तो अवश्य खाओ। आपका सात दिनों के अंदर, ओनली सेवन डेज के अंदर जो आपका kidney का पथरी और आपका जो गॉल ब्लैडर की पथरी जो है आपका निकल जाना है, ठीक है। दूसरी बात, चौलाई का जो साग होता है, चौलाई अथवा बथुआ के साग को अच्छी तरह से धोकर, ठीक है, पानी में उबालना है और यह उबला हुआ पानी, ठीक है, यह उबला हुआ पानी कपड़े से छान लेना है, ठीक है, कपड़े से छान लेना तथा इसमें काली मिर्च, जीरा तथा जरा सा सेंधा नमक को मिलाकर दिन में कई कई बार पीना है। दोस्तों आप यकीन मानो मेरी बातों को, एक सप्ताह ही अगर होगा तो आपको पता चलेगा। आप सोनोग्राफी करवा के देख लेना कि आपका जो है स्टोन कितना निकल गया। जी हाँ, अगर दोस्तों kidney में स्टोन निकल जाएगा तो मेरे को मेरे मेरे चैनल पर आकर के दोस्तों कम से कम थैंक यू जरूर बोलना। और दोस्तों अगर आपका kidney का स्टोन नहीं निकलेगा तो आप अनसब्सक्राइब कर देना, मैं दावे के साथ कहता हूं दोस्तों, ठीक है। और दूसरा ट्रिक जान लो आप, सफेद प्याज होता है, सफेद प्याज, सफेद प्याज को कूट कर, ठीक है, कपड़े से उसका रस को निकालना है, जूस को निकालना है, सुबह खाली पेट पीना है, ठीक है। इससे भी आपका पथरी जो है दोस्तों छोटे छोटे टुकड़ों में यूरिन के माध्यम से आपका निकल जाएगा, ठीक है। अब दोस्तों दूसरी बात जान लो, जीरे के पाउडर को, जो जीरा का जो पाउडर होता है, जीरे के पाउडर को शहद के साथ लेने पर पथरी जो है आपका छोटे छोटे टुकड़ों में निकलकर, यानी कि पेशाब के माध्यम से आपका निकल जाएगा, ठीक है। एक सप्ताह के अंदर निकलेगा, मैं गारंटी के साथ कहता हूं। और दोस्तों क्या है कि प्रातःकाल यानी कि मॉर्निंग फर्स्ट आवर में खाली पेट कच्ची गाजर, गाजर होता है ना, गाजर जो है आपको यानी कैरेट, गाजर चबा चबा कर खाने से पथरी जो है वो आपका सात दिन में नहीं, कम से कम एक महीना में निकलेगा। जी हाँ, लेकिन निकलेगा जरूर। लेकिन ये जो ट्रिक मैं पहले वाला बताया वो हंड्रेड परसेंट प्रूफ है, ठीक है दोस्तों। उसके बाद चलो आप सूखे आंवले का पाउडर बनाना है, आंवला जो है उसको सुखा लेना है, उसके बाद उसका पाउडर बनाना है और सुबह बासी मुंह यानी कि खाली पेट जो है मूली पर लगाकर, मूली है ना, मूली रेडिश, मूली पर लगाकर चबा चबा कर खाएं। आप दोस्तों यकीन करो मेरी बातों को, सात दिन के अंदर, ओनली फॉर सेवन डेज, सात दिनों के अंदर अगर आपका पथरी नहीं निकलेगा तो दोस्तों आप मेरे वीडियोस को जिंदगी में कभी मत देखना, ठीक है। दूसरी बात जान लो आप, दो चम्मच जो है करेले का रस में सेंधा नमक और जरा सा शहद यानी कि हनी को मिलाकर आप चाट लो, कंटिन्यू सेवन डेज करो और सातवां दिन आप अल्ट्रासाउंड करवा के देख लो, अगर 10 एम एम का भी स्टोन है तो कैसे निकल जाता है, ठीक है। दूसरी बात, केले के तने, दूसरा ट्रिक है केले के तने का रस, जो केले का थंब होता है दोस्तों, उसके रस, ठीक है, ठीक है, पथरी निकालने में भी आपको काम दे, उसका रस को पीना है। दूसरी बात, आप एक बात जान लो कि उस रस, जैसे ही आप रस को ग्रहण करते हो, थोड़ा सा सेंधा नमक को मिलाकर, आपका पथरी 10 दिनों के अंदर अगर 12 एम एम का स्टोन है तो वो 5 एम एम का हो जाएगा दोस्तों, ठीक है, एकदम गारंटी के साथ मैं कह रहा हूं दोस्तों, ठीक है। तो ये सारा बात जो है आपको आजमाना है और करना भी है। और देखो नेक्स्ट चलो आप, पत्थर चट्टा होता है, पत्थर चट्टा का पौधा होता है, ठीक है, जिसको पखाड़ वेद भी कहते हैं। पत्थर चट्टा का काढ़ा बनाकर पिए, ये काढ़ा 15 से 20 दिन तक आपको पीना है कंटिन्यू। ये नहीं कि पता चला 4 दिन पी लिया, 5 दिन पी लिया, नहीं, दो टाइम सुबह और शाम कंटिन्यू दोस्तों पीना है। आप 15 दिनों के बाद आप सोनोग्राफी करवाओ, अल्ट्रासाउंड करवाओ, फिर आप देखो कि आपका पथरी कहाँ चला गया, ठीक है। दोस्तों एक बात जान लो आप, पथरी जिसको भी है चूना कभी नहीं खाना है, ठीक है, यानी कि पखाड़ वेद पत्थरचट्टा के पत्ते का काढ़ा पीना है। इसी को, इसी से जो है होम्योपैथ की दवा भी बनती है पत्थरचट्टा से, ठीक है। और उस होम्योपैथ की दवा का नाम है बारबेरीज बुल्गारीज क्यू मदर टिंक्चर। 10 से 15 बूंद जो है एक, ठीक है, 10 से 15 बूंद जो है आपको, यानी कि आधा कप पानी डालकर दिन में 3 से 4 बार आप पियो। 1 से 1.5 महीने के अंदर अगर 20 एम एम का भी पथरी है तो उस पथरी को तोड़ तोड़ करके बाहर निकाल देगा। बच्चों, अग-, अगर छोटा बच्चा है उसके केस में 10 बूंद का जो है, यानी कि द, जो 10 बूंद से लेकर के आप 5 बूंद भी जो है वो टिंचर दे सकते हो, ठीक है। लगातार 1.5 से 2 महीने तक कंटिन्यू दो, आपका पथरी अगर 22 एम एम का भी है दोस्तों, ऑपरेशन करवाने की नौबत नहीं आएगी, कभी नहीं आएगी। कभी-कभी 3 महीने तक भी आपको देना पड़ सकता है अगर स्टोन ज्यादा है तो, ठीक है। इस, इसके बाद दोस्तों आप सोनोग्राफी करवाकर निश्चिंत हो जाओ कि पथरी है या नहीं है। एक दूसरी दवा लें ताकि भविष्य में, मेरी बात को जान लो, ये मैं कह रहा हूं, एक दूसरी दवा और बता रहा हूं मैं, ये भी आप लो ताकि भविष्य में जिंदगी में आपको कभी भी किडनी स्टोन नहीं होगा, ये गारंटी है हमारा दोस्तों, ठीक है। कौन सा दवा है वो आपका चाइना वन एम वन थाउजेंड, दो दो बूंद सुबह दोपहर शाम, ठीक है, 3 टाइम, ठीक है, आपको देना है। ये कितने दिन देना है? सिर्फ 3 दिन देना है, 3 दिन देना है, 3 डेज, और फिर आप अल्ट्रासाउंड करवा लो, ठीक है। दोस्तों एक बात जान लो, टमाटर, गाजर, पालक, मेथी, दूध, ऐसी ही कैल्शियम की कोई भी चीज आपको नहीं खाना है। कब? जब आपके kidney में स्टोन हो, जब आपके गॉल ब्लैडर में स्टोन हो। ध्यान देना है, टमाटर नहीं खाना है, गाजर नहीं खाना, पालक नहीं खाना, मेथी नहीं खाना, दूध नहीं पीना, ठीक है, जो भी कैल्शियम वाला टुकड़ा है। जब आपको स्टोन होगी तो उस कंडीशंस में आपका जो कैल्शियम है वो कैल्शियम को जो है पचा नहीं पाता है, वही कैल्शियम छोटे छोटे टुकड़ों के रूप में जो है इकट्ठा हो जाता है, ठीक है, वही आपका kidney stone का रूप ले लेता है। तो I hope दोस्तों इसी तरह की जबरदस्त टॉपिक जो है आपको हमारा Gh Care चैनल ही आपको देने वाला। सो प्लीज गाइज हमारे वीडियोस पर आप लोग खूब देखें और अगर अच्छा लगे तो शेयर भी करना है, ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ जो है आप हमारे वीडियोस को शेयर करो, अपने कलीग के साथ शेयर करो। तब तक हमारे वीडियोस पर बने रहो और देखते रहो दोस्तों। अगले वीडियोस के लिए तब तक इंतजार कीजिए। जय हिंद, जय भारत।